बारिश हो रही है और बारिश से तमाम परेस्टानियां भी बढ़ रही हैं बारिश से कॉशल्या डैम के पानी का लीवल बढ़ा है खबर बड़ी इस वक्त आ रही है मुख्यमंत्री मुनहौललाल ने कॉशल्या डैम का जायजा लिया है पंचकुला के डीसी समेट तमाम अधिकारी इस दोरान मवजूद रहे डैम से 4000 क्यूसेक पानी निकाला जा रहा है ये मुख्यमंत्री ने कहा अब बारिश रुख गई है अभी इस्तिती बिल्कुल ठीक है हर प्रकार की इस्तिती से निफटने के लिए अधिकारी थैयार है प पानी को लेकर निरिक्षिन करने के लिए पहुँचे मुख्यमंत्री मनहलाल तस्मीर के जरीए आप देख सकते हैं त्योंकि बारिश हो रही है पहड़ी राज्यों और लगातार कौशलिया डैम का जलस्तर बढ़ रहा था उसके बाद जाइजा लेने के लिए मुख्यमंत् का जर लेने के लिए मुख्यमंत्री चंति दिख informação थी शित्याने लेने के लिए मुख्यमंत्री न यहींजा लेने के लिए हथनी कुन बेराज पर एक लाग क्यूसीच पानी छोड़ा जा रहा है वहां तीन लाग क्यूसीच पानी होता था और उसके लिए अलट जारी कर दिया है और आगे भी बारिस आती है या पहार से पानी आता है हर परकार की स्थिति निपटने के लिए मुख्य मंतर ने कहा है कि उनकी टीम त्यार है और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी काया है कि अभी ओस्तन से जादा बरसात हुई है और कई स्थानों पर एक दो घंटा पानी भरा है और फिर पानी निकाला गया है इसके साथ साथ मुख्य मंतरी आम आदिम पार्टी पर भी निचाना सादने से नही चुके और उन्होंने कहा कि हर्याना में बिजली की कोई समस्चा नहीं है हर्याना में बिना मुद्दे के मुद्दा बनाया जा रहा है और जो आमादी पार्टी इसको लेकर मुद्दा बना रही है और उन्होंने ये भी कहा है कि यहां लोगों को बिजली जो है पूरी मिल रही है हर्याना में इनको कोई मुद्दा नहीं मिल रहा है इसलिए ये मुद्दा बना रहे हैं च्छी बहुत शुक्री है आपका इस तमाम जानकारी के लिए अनिल तो कोशलिया डेम मुख्यमंत्री मनहलाल पहुंच रहे हैं और उन्होंने जाइजा लिया है क्योंकि डेम का जलसतर बढ़ने से चिंताएं बढ़ रही थी हाला कि उन्होंने कहा बारिश अब कम हुई है और चिंता की कोई बात नहीं आगे